Hello viewers, Rasoi Ka Anand channel पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए chole bhature की रेसिपी लेके आई हूँ। सबसे पहले मैं 1 कप मैदा लूँगी, उसके अंदर 2 चम्मच सूजी के डालेंगे। अब इसके अंदर मैं 1/4 चम्मच नमक डालूँगी और आधा चम्मच चीनी डालेंगे और 1/8 चम्मच baking soda डाल रही हूँ मैं। सूखे सामान को सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि सब चीज़ें आपस में अच्छी तरह से मिल जाएं। अब इसके अंदर मैं 2 चम्मच खट्टा दही डाल रही हूँ। ये आपको ध्यान रखना है कि दही खट्टा ही होना चाहिए, तो हमारा भटूरे का डो बहुत अच्छी तरह से फर्मेंट हो जाएगा। ये डो को हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका आटा लगा लेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसका आटा लगाने के बाद हम इसके ऊपर 1 चम्मच तेल डालेंगे और इसको ऊपर नीचे अच्छी तरह से ऑयल लगाने के बाद डो को एक बार कंबाइन कर देंगे अच्छी तरह से और एक कपड़े से ढककर ऊपर से एक प्लेट से ढक देंगे और एक गर्म जगह में रख देंगे। आप ये डो रात को भी लगा के रख सकते हैं या आपको जल्दी है तो आप 2 घंटे पहले भी ये डो लगा सकते हैं। अब मैं एक पैन में 1 ग्लास पानी लूँगी, उसमें 2 चम्मच चाय पत्ती डालकर उसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे। अब जो हमने रात को छोले भिगो के रखे थे उनको कुकर में डालूंगी और चाय पत्ती का पानी इसके अंदर डाल दूंगी छानकर। अब इसके अंदर मैं 1 तेज पत्ता और 1 स्टिक दालचीनी की डालूंगी और 1/8 चम्मच baking soda डालूंगी और आधा चम्मच नमक डालूंगी। अब हम कुकर को बंद कर देंगे और हाई फ्लेम पर 5 विसल आने तक इंतज़ार करेंगे। उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे, लेकिन कुकर को खोलेंगे नहीं अब अभी। जब उसकी पूरी विसल निकल जाएगी, पूरी स्टीम निकल जाएगी, हम तब इसको खोलेंगे। ये देखिए हमारे चने एकदम परफेक्ट गल गए हैं। हमें इसे बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है। अब एक पैन में मैं 2 चम्मच अमूल बटर लूँगी, उसमें 100 ग्राम पनीर को इस तरह से छोले के आकार का ही मैंने छोटा-छोटा काटा है, उसको हल्का सा सौते करेंगे, बहुत ज़्यादा उसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए। जैसा कि आप देख रहे हैं, सौते करने के बाद मैं इसको निकाल लूँगी। अब मैं पैन में 2 बड़े चम्मच घी के डालूँगी, उसमें 1 कप कद्दूकस किया हुआ प्याज डालूँगी और उसको अच्छी तरह से भून लेंगे। हमें प्याज को बहुत अच्छी तरह से भूनना है। इस कंडीशन में हम इसमें अब सूखे मसाले डालेंगे। इसमें मैं नमक डाल रही हूँ स्वाद अनुसार, 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर डालूंगी मैं, आधा चम्मच चाट मसाला डालूंगी और 1 चम्मच काला नमक और 1 चम्मच देगी मिर्च डाल रही हूँ मैं। काला नमक इसमें बहुत अच्छा स्वाद देता है, उसे आप ज़रूर इसके अंदर इंक्लूड करिए। और 1 चम्मच सौंठ का पाउडर डाला है। अगर आपके पास अदरक का पाउडर नहीं है तो आप 1 इंच अदरक को कद्दूकस करके इसमें डाल सकते हैं। अब मैं 2 मिर्ची को स्लिट करके डालूंगी और एक बड़े साइज़ के टमाटर को कद्दूकस करके उसकी प्यूरी बन जाएगी, वो मैं इसमें डालूंगी। और 1 चम्मच नींबू का रस डाल रही हूँ मैं, जो इसमें एक टैंगी फ्लेवर देगा। अब इसको हम अच्छी तरह से भून लेंगे और उबले हुए चने हम इसके अंदर डाल देंगे और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देंगे। अब इसको हम ढककर 5 से 7 मिनट तक धीमी आंच पर पकाएंगे। उसके बाद इसे हम खोलेंगे तो हम देखेंगे कि छोलों ने अच्छी तरह से घी रिलीज़ कर दिया है। अब इसके अंदर मैं एक बड़ा चम्मच भूनकर पीसकर कसूरी मेथी डाल रही हूँ, 2 चम्मच फेंट कर दही डाल रही हूँ, ये खट्टा दही है, और 2 चम्मच मलाई के डाल रही हूँ। अब इसको हम अच्छी तरह से कंबाइन कर देंगे। 2-4 बार अच्छी तरह से चलाने के बाद वापस से इसको ढककर हम 5 मिनट के लिए रखेंगे। ये देखिए हमारे छोले बिल्कुल तैयार हैं। अब इसमें हम सौते किया हुआ पनीर मिक्स कर देंगे और इसको साइड में रख देंगे। अब मैं 2 चम्मच मक्खन ले रही हूँ पैन में। ये हम एक स्वीट चिली सॉस बना रहे हैं। इसमें मैंने 1/4 चम्मच नमक डाला है, 1 चम्मच देगी मिर्च डाली है, 1 बड़ा चम्मच गार्लिक का पाउडर डाला है और 1 चम्मच वाइट अनियन का पाउडर डाला है और 1/4 कप टोमेटो केचप डाली है। और बिल्कुल थोड़ा सा 2 चम्मच के करीब पानी इसके अंदर डाल के इसको हम अच्छी तरह से मिलाएंगे। और इसमें 2 चम्मच मैं जैगरी पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपके पास गुड़ की शक्कर नहीं है तो आप एक छोटा टुकड़ा गुड़ का तोड़कर भी डाल सकते हैं। जब ये अच्छी तरह से गाढ़ी हो जाए तो हमारी चटनी तैयार हो जाएगी। स्वीट चिली सॉस इसके साथ खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अब हमारा डो तैयार है, जैसा कि आप देख रहे हैं। बोर्ड के ऊपर मैं थोड़ा सा ऑयल लूँगी और इस तरीके से थोड़ा लंबे साइज़ में इसको बेल लेंगे भटूरे को। ऑयल हमारा गर्म है।
आप देख सकते हैं मैंने चपाती से थोड़ा सा मोटा डो लिया है। व्यूअर्स, अगर मेरी रेसिपीज़ आपको अच्छी लगती हैं तो please like, share और subscribe करिए। इस तरह से हम अपने भटूरों को तल लेंगे। तलने के बाद अब एक तड़का हम लगाएंगे। ये फाइनल तड़का है जो हम चने के ऊपर डालेंगे। 2 चम्मच देसी घी के गरम हो जाएंगे तो उसमें मैं आधा चम्मच अजवाइन को क्रश करके डाल रही हूँ और स्लिट की हुई हरी मिर्ची डाल रही हूँ। इसको तड़के के ऊपर डालेंगे और इसको सर्व करेंगे। आप इसे खाइए और इसका आनंद लीजिए। धन्यवाद।